नमारे स्कार दोस्तों नम north लौवा घिया इत्यादी हैं इसे हर्याणा और पनजाब में घिया के नाम से जाना जाता है उर्दु में इसे तुमबरी केहते हैं दोस्तों यह जो है कुकुर्बीटे सी कुल का पौदा होता है इसे अंग्रजी面 बॉक्तल गौड कहते हैं दोस्तो लौकी के बहुत सारे फाइदे आयरुवेद में बताये गए हैं इसके फल, पत्ता, बीज, जड़ को आप पर्योग में ला सकते हैं दोस्तो लौकी में 90% तक पानी होता है 100 गराम लौकी में भारत से भी कम क्यलोरी होता है या फाइबर से परिपूर्ण सबजी है सो भूख भी कम लगती है दोस्तो अभी के मौसम में लौकी आपको बहुत यसानी से मिल जाएगा दोस्तो चलिए जानते हैं इसका अईरुवेदिक इलाज में कौन-कौन से आप बीमारियों को दूर कर सकते हैं दोस्तो अगर किसी ब्यक्ति को मधुमे की समस्या है तो लौकी का जूस मधुमे को नियतित करता है इसलिए आप इसका आप जूस पी सकते हैं इसके साथ अगर आपको खुजली की समस्या है, दिनाय है, दाद खाज खुजली है तो लौकी के फल को पीश कर उसका रस निकाल ले और जहाँ पर खुजली है वहाँ पर लगाएंगे दो से तीन दिन लगातार तो खुजली नौष्ट हो जाती है कॉबज की समस्या है तो लुखी के सेवन से कॉबज में राहत मिलती है यह बहुत यसानी से पहुच जाता है दोस्तो लुखी खाने से केलस्टोर को नियंतित किया जा सकता है इसके साथ अनिद्रक विमारी हो तो आप लवकी खाएंगे तो आपको निंद भी अच्छी आने लगती है अगर आपके चेहरे पर मुहांसे हैं तो लवकी के फूल के रस में नीवू का रस मिला कर चेहरे पर लगाने से मुहांसों से छुड़कारा मिलने लगता है इसके साथ अगर गंजापन की समस्या है तो दोस्तों आप परसान रहते हैं तो लोकी का घरलो उपाई गंजापन दूर करने में बहुती फायदे मौन साबित होता है तो लवकी के पत्ते केरोस को सीरपल लगाने से खालित्य या फिर गंजपन में लाब होता है तो आप ऐसा कर सकते हैं तो कैसे लगे हमारी आज के जनकारी कॉमेंट करके ज़रूर बताएं इस वीडियो को लाइक करें हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें हम आप से जल्दी मिलते हैं किसी और नई जनकारी के साथ तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार दोस्तो